नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर एक बार फिर से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ नारी शिक्षा के महत्व पर अनुच्छेद या फिर निबंध, आप जो भी कह सकते हैं, जो भी आपको लिखने के लिए आए तो आप ये लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं नारी शिक्षा का महत्व। समाज में प्रत्येक मनुष्य का शिक्षित होना बहुत ही आवश्यक है। समाज में जितने ज़्यादा लोग शिक्षित होंगे, समाज उतना ही सभ्य एवं सुसंस्कृत होगा। पुरुषों की अपेक्षा समाज में नारी शिक्षा की अधिक महत्ता है। यदि स्त्री शिक्षित होगी तो समाज अपने आप ही शिक्षित हो जाएगा, क्योंकि एक स्त्री दो परिवारों की देखरेख करती है। वैसे भी नारी ही समाज का निर्माण करने वाली होती है, नारी ही समाज का मूल आधार होती है। इसलिए नारी शिक्षित होगी तो सारा समाज शिक्षित बन जाएगा। वर्तमान युग में इस पुरुष प्रधान समाज में पुरुषों को अपने संकीर्ण विचारों को छोड़ देना चाहिए। उन्हें अपनी संकीर्णता को त्याग कर व्यापक दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। पुरुषों को नारी को किसी भी रूप में कम नहीं समझना चाहिए, क्योंकि नारी का स्थान सबसे बड़ा होता है। समाज में लड़कियों को विशेष लाभ मिलना चाहिए। यदि लड़कियों को विशेष दर्जा दिया जाएगा तो समाज में वे आगे बढ़ सकेंगी। इतना ही नहीं, समाज के प्रत्येक क्षेत्र में उनका विकास होगा। लड़कियों के लिए विशेष शिक्षा दी जानी चाहिए। यदि लड़कियां शिक्षित होंगी तभी समाज का कल्याण होगा। लड़कियों को सुशिक्षित होने से से ही के सुशिक्षित होने से ही समाज सभ्य, सुसंस्कृत और संस्कारवान बन पाएगा। इसीलिए समाज में नारी नारी शिक्षा का बहुत अधिक महत्व है। सो, दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी तो वीडियो को हेल्प वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मैं मिलूंगी आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and all the best for exam. Thank you.